दोस्तों, रांची में खेला जाएगा टीम इंडिया और न्यूजीलैंड टीम के बीच टी ट्वेंटी श्रृंखला का पहला टी ट्वेंटी मैच। और आज इस वीडियो के अंदर हम इसी मैच के फैंटेसी प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे। और दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम इस बात का पता लगाएंगे कि भाई जब ये दोनों टीमें इस मैच को खेलने इस वेन्यू में एक दूसरे के आमने सामने होंगी तो भाई इस मैच में बल्लेबाज अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे या फिर गेंदबाज। मतलब कि दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम इस बात को समझेंगे कि भाई फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से श्रृंखला के पहले टी ट्वेंटी मैच में बल्लेबाज हमें ज्यादा वैल्यू देंगे या फिर गेंदबाज। अगर दोस्तों आप लोग टीम इंडिया और न्यूजीलैंड टीम के बीच खेली गई वनडे श्रृंखला के जैसा टी ट्वेंटी श्रृंखला में शानदार परफॉर्मेंस करना चाहते हैं तो भाई आपने कुछ नहीं करना, बस आज इस वीडियो को पूरा देखना है। अब दोस्तों कुछ मेरे भाई सोचेंगे कि यार इस बात की क्या गारंटी है, अगर हम लोग वीडियो को पूरा देखते हैं तो निश्चित तौर पर श्रृंखला के पहले टी ट्वेंटी मैच में हम लोग शानदार परफॉर्मेंस कर पाएंगे। तो दोस्तों मैं आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाना चाहूंगा, आप इस क्लिप को जरूर पूरा देखिए। लेकिन अगर श्रीलंका टीम पहले बल्लेबाजी करती है और टीम इंडिया के स्पिन गेंदबाज स्पिन गेंदबाजों के सामने रन नहीं बना सकता, नहीं बना सकता। तो अब दोस्तों आपने ये वीडियो क्लिप देखी, तो यार ये वीडियो क्लिप देख के कतई ना सोचें कि ये क्लिप दिखा के मैं आप सबको ये बताना या जताना चाहता हूं कि भाई हमारी जो प्रेडिक्शन है वो बाकी सबके कंपेयर में काफी शानदार है। या रिसेंटली खेले गए वनडे श्रृंखला के तीनों ही मैचेस में हमने वन साइड क्लीन स्वीप किया। हालांकि दोस्तों ये जान के मुझे प्राउड फील होता है कि यार रिसेंट टाइम में हमने काफी अच्छा काम किया है और रिसेंटली खेले गए वनडे श्रृंखला में हमने वन साइड क्लीन स्वीप भी किया। लेकिन दोस्तों ये बात मैं आपको जरूर कहना चाहूंगा कि भाई देखो, मैं आपको दस में से दस मैच में विन नहीं करा सकता, लेकिन अगर आप लोग हमारी वीडियोस को रेगुलर फॉलो करते हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो दस में से आठ मैच में आप शानदार परफॉर्मेंस कर पाएंगे, इस बात की मेरी गारंटी है। हालांकि दोस्तों मैंने ये भी देखा है कि यार रिसेंट टाइम में हमारे साथ रोजाना पांच से दस हजार लोग नए जुड़ रहे हैं। अब नए लोग जो हमारे साथ जुड़ेंगे और मान लीजिए वो आज ही हमारे साथ जुड़े और आज ही फैंटेसी के अंदर हमारा कोई मैच अच्छा नहीं जाएगा तो वो लोग सोचेंगे यार ये सारी फालतू की बातें हैं। लेकिन दोस्तों जो लोग हमारे साथ लंबे समय से जुड़े हुए हैं वो लोग इस बात को जानते हैं कि हमारे साथ जुड़ने से उनको कितना सारा फायदा हुआ। तो दोस्तों ये क्लिप दिखा के मैं आपको ये समझाना चाहता हूं, अगर भाई आप लोग वीडियो को पूरा देखते हैं तो वीडियो में शेयर की गई इंफॉर्मेशन को आप लोग अपने दिमाग में सेट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपने देखना है कि आपने इस मैच में कितनी इन्वेस्टमेंट करनी है, कौन सी टाइप की लीग ज्वाइन कर रहे हो और कौन सी एप्लीकेशन पे आप लोग वो इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा रिसेंट टाइम में अलग अलग एप्लीकेशन के अपने अलग अलग रूल है। जैसे कि कुछ फैंटेसी एप्लीकेशन पे दोस्तों ये रूल रहेगा कि आपको अपनी फैंटेसी टीम में मिनिमम तीन बल्लेबाजों को शामिल करना है, तो कुछ फैंटेसी एप्लीकेशन पे ये रूल रहेगा कि आप लोग अपनी फैंटेसी टीम में मिनिमम एक बल्लेबाज को शामिल कर सकते हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए वीडियो में शेयर की गई इंफॉर्मेशन के बेस पे आप लोग खुद से अपने बेहतर फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। कैसे क्यों सारी बात आपको वीडियो में समझाऊंगा। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग रोजाना इसी तरह के शानदार वीडियोस देखना चाहते हैं लेकिन आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई जल्दी से तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को भी ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। क्योंकि दोस्तों ये वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करने के बाद और मैच शुरू होने से पहले इस टाइम के बीच में मेरे पास आगे इस मैच जुड़ी कोई भी फर्दर इंफॉर्मेशन आएगी अपने फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के साथ telegram channel में शेयर कर दूंगा। तो अब दोस्तों देखिए, जैसा कि मैंने आप सबको वीडियो की शुरुआत में बताया कि भाई श्रृंखला का पहला टी ट्वेंटी मैच रांची में खेला जाएगा। अब दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम यहाँ के पिच बिहेवियर को समझने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों देखिए, अगर आप लोग इस बात को लेकर परेशान हैं कि भाई श्रृंखला के पहले टी ट्वेंटी मैच में जो पिच है वो एक हाई स्कोरिंग होगा या फिर लो स्कोरिंग होगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए। आप लोग इस बात को दिमाग में सेट कर लो कि रांची का जो पिच है वो दोस्तों एकदम से न्यूट्रल होगा। यहाँ एक ऐसा पिच आपको देखने को मिलेगा जो बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को सपोर्ट करेगा। अब आप लोग सोचोगे यार ऐसा पिच कैसे तैयार हो सकता है जो बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को सपोर्ट करेगा, तो मैं आपको ये सारी बातें इस वीडियो में समझाऊंगा। तो दोस्तों देखिए, रांची में अभी तक कुल तीन इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच खेले गए हैं। आखिरी बार टी ट्वेंटी मैच इस वेन्यू पे उन्नीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को न्यूजीलैंड टीम इंडिया के बीच खेला गया था। उससे पहले टी ट्वेंटी मैच सात अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को हुआ और पहला टी ट्वेंटी मैच इस वेन्यू पे बारह फरवरी दो हज़ार सोलह को खेला गया। अब दोस्तों जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको शेयर करूंगा उससे अपने दिमाग में सेट करना। तो दोस्तों देखिए, उन्नीस नवंबर को खेले गए टी ट्वेंटी मैच में न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ तिरपन का टारगेट सेट किया। टीम इंडिया ने एक सौ पचपन रन बनाकर इस मैच को विन कर लिया। यानी दोस्तों ना तो आपको इस टी ट्वेंटी मैच में हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला, ना ही आपको लो स्कोरिंग मैच देखने को मिला। तेज गेंदबाजों ने सात और स्पिन गेंदबाज ने दो विकेट चटकाए। सात अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को जो टी ट्वेंटी मैच खेला गया, इसी टी ट्वेंटी मैच में ऑस्ट्रेलिया की जो टीम थी अट्ठारह ओवर बल्लेबाजी कर सिर्फ एक सौ अठारह का टारगेट सेट कर पाई। इसके जवाब में दोस्तों बारिश के चलते मैच को छह ओवर का किया गया और टीम इंडिया को अड़तालीस रन का टारगेट दिया। टीम इंडिया ने पांच ओवर में इस टारगेट को चेस कर दिया। यानी दोस्तों आपने देखा कि यार इस वेन्यू पे जो टीम चेस करती है उसके मैच विन करने के चांस ज्यादा है और ऐसा इसलिए हो सकता है कि इस मैच में ड्यू इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो दोस्तों शायद से जो भी टीम पहले टॉस जीते वो गेंदबाजी करने का फैसला कर सकती है ड्यू के चलते। हालांकि आप लोग ये भी सवाल कर सकते हैं कि भाई इस वेन्यू पे बारह फरवरी दो हज़ार सोलह को इंडिया श्रीलंका टीम के बीच जब टी ट्वेंटी मैच खेला गया तो टीम इंडिया ने एक सौ छियानवे का टारगेट सेट किया। अगर ड्यू इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा तो श्रीलंका टीम सिर्फ एक सौ सत्ताईस क्यों बना पाई और श्रीलंका टीम ने इस मैच को क्यों नहीं जीता। तो दोस्तों देखिए, ड्यू तो अपना काम करेगा, लेकिन ड्यू का एडवांटेज लेने के लिए आपके पास ऐसे बल्लेबाज भी होने चाहिए जो उन कंडीशन का फायदा उठा सके और श्रीलंका टीम के पास ऐसा कोई बल्लेबाज था नहीं। इस मैच में तेज गेंदबाजों ने नौ और स्पिन ने छह विकेट चटकाए थे। अब दोस्तों इस वेन्यू में खेले गए पिछले तीन टी ट्वेंटी मैचेस में जिन टीमों ने पार्टिसिपेट किया उनके मुंह से हम जानेंगे कि इस वेन्यू में किस तरह से पिच रोल प्ले कर सकती है। देखिए जैसा कि कहा पिछला मैच जो है team India New Zealand team के बीच था, उसी टी ट्वेंटी मैच में हर्षल पटेल ने डेब्यू किया। न्यूजीलैंड टीम के कप्तान थे टिम साउदी। टिम साउदी ने क्या कहा मैच खत्म होने के बाद कि भाई यहाँ पे ड्यू इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा था, पहली और दूसरी पारी में दोनों ही पारियों के अंदर ड्यू आया था, हालांकि दूसरी पारी में ड्यू ज्यादा था इसलिए चेस करने वाली टीम के मैच जीतने के चांस इंक्रीज हो गए। फिर दोस्तों हर्षल पटेल ने इसी टी ट्वेंटी मैच में डेब्यू किया।
हर्षल पटेल ने यह कहा कि इस मैच में इतना ड्यू था कि मैं इन कंडीशन के अंदर यॉर्कर गेंदबाजी नहीं कर पाया, क्योंकि मैं करना तो चाहता था लेकिन मैं कॉन्फिडेंट नहीं था। तो आपने ये सीखा कि नवंबर के महीने में जब इस वेन्यू में टी ट्वेंटी मैच था, ड्यू आया जिसके चलते गेंद को ग्रिप करना मुश्किल था क्योंकि गेंद गीला हो गया और बल्लेबाजी करना इसी टी ट्वेंटी मैच में आसान था। उससे पहले दोस्तों ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान थे डेविड वार्नर, तो डेविड वार्नर की टीम 120 पे आउट हो गई। तो आप देखिए डेविड ने यह कतई नहीं कहा कि भाई ये जो पिच है इस पे बल्लेबाजी करना मुश्किल था, गेंदबाजों ने अच्छा किया। डेविड ने साफ तौर से कहा कि भाई हमने अच्छी बल्लेबाजी नहीं की और 120 रन बना के आप टी ट्वेंटी मैच विन नहीं कर सकते। फिर दोस्तों टीम इंडिया ने श्रीलंका टीम के साथ जब टी ट्वेंटी मैच खेला तो टीम इंडिया ने ऑलमोस्ट 200 रन का टारगेट सेट किया था। उस मैच के बाद कप्तान धोनी ने कहा था कि यार रांची में एक ऐसा पिच तैयार किया गया है जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों के लिए कुछ ना कुछ था, लेकिन श्रीलंका टीम उसका फायदा नहीं उठा पाई। तो दोस्तों आपको क्या समझ आया कि ड्यू इस टी ट्वेंटी मैच में भाई इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, अनटिल अनलेस कोई टीम एक्सपेरिमेंट ना करे तो वो टीम टॉस जीत के सीधे गेंदबाजी करने का ही फैसला करेगी। क्योंकि दोस्तों अक्टूबर के महीने में इसी वेन्यू में एक वनडे मुकाबला खेला गया टीम इंडिया और साउथ अफ्रीका टीम के बीच। इसी वनडे मैच में देखिए शिखर धवन ने कहा कि मैं thanks कहना चाहूंगा केशव को, क्योंकि केशव थे साउथ अफ्रीका टीम के कप्तान, इन्होंने टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी का फैसला किया और दूसरी पारी में ड्यू आया जिसका टीम इंडिया ने अच्छा फायदा उठाया। क्योंकि आप साफ तौर से देखिए धवन ने यही कहा कि भाई ड्यू आने के बाद बल्लेबाजी करना आसान हो गया क्योंकि गेंद स्किड करके बल्ले पे आ रहा था और शॉट खेलना आसान था। केशव ने क्या कहा, केशव ने कहा यार हमने इस मैच के अंदर ड्यू कितनी ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं की थी कि ड्यू आ जाएगा और ड्यू ने आके हमारा सारा काम बिगाड़ दिया, क्योंकि हमने ये सोचा था जो यहाँ का पिच है वो आगे चल के स्लो हो जाएगा और इसमें बाउंस थोड़ा सा कम है। तो दोस्तों यहां से गेम को रीड करने में इनने गलती कर दी, टीम इंडिया को उसका फायदा मिला। अब आप लोग एक और बात को सोचिए, इसी मैच में खेले थे कौन, ईशान किशन। ईशान किशन ने इस मैच में अच्छी बल्लेबाजी की। ईशान किशन ने यह बात भी दोहराई कि यार यहाँ की जो पिच है बल्लेबाजी करना इतना आसान नहीं है, अगर आप बल्लेबाजी करने जा रहे हैं तो पहली गेंद से बड़े शॉट नहीं खेल सकते क्योंकि यहाँ का जो विकेट है थोड़ा स्लो है और यहाँ के विकेट में जो बाउंस है थोड़ा सा कम है। अब दोस्तों आपको ये सब कुछ देख के क्या समझ में आया, आपको ये समझ में आया कि भाई इस मैच में एक तो ड्यू इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, दूसरा कप्तान टॉस जीत के करेगा पहले गेंदबाजी करने का फैसला अगर उसने इस मैच को विन करना है। तीसरा आपको ये समझ आया कि यहाँ की जो पिच है इसमें इतना बाउंस नहीं है, यानी बाउंस नीचा रहेगा तो अब बल्लेबाज जितना ज्यादा टाइम विकेट पे सेट करेंगे या जितना ज्यादा टाइम विकेट पे स्पेंड करेंगे उससे दोस्तों उनको इसके विकेट के बाउंस का पता चल जाएगा और एक बार अगर बल्लेबाज सेट हो गया तो रन करना इजी है। यानी आपने सीखा गेंदबाज नहीं बल्लेबाज जब बल्लेबाजी करने आएंगे तो उनके सामने अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, लेकिन बल्लेबाज एक बार सेट हो गया तो इस विकेट पे रन करना काफी आसान है, स्पेशली दूसरी पारी में। हालांकि दोस्तों नई गेंद के साथ गेंद थोड़ी सी हरकत भी यहाँ कर सकती है अंडरलाइट, तो इस बात का ध्यान रखना। और दोस्तों आप देखिए इस वेन्यू पे जो पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच खेले गए उन पांचों मैच को देखते हम ये कह सकते हैं भाई जो टीम पहले बल्लेबाजी करे और मैच जीतना है उसे कम से कम 170 का टारगेट सेट करना है तो ही वो इस मैच को विन कर पाएगा। अगर इस वेन्यू में खेल के पांच टी ट्वेंटी मैचेस को हम थोड़ा डिटेल में देखें तो दोस्तों यहां से आप ये कह सकते हैं विकेट तो न्यूट्रल है, लेकिन न्यूट्रल विकेट एक ऐसा विकेट है कि यहाँ पे बल्लेबाजों ने हमें ज्यादा फैंटेसी पॉइंट दिए कंपैरिजन में गेंदबाजों के। हालांकि दोस्तों पिछले पांच टी ट्वेंटी मैच में बल्लेबाजों ने हमें इतने ज्यादा फैंटेसी पॉइंट भी नहीं दिए कि हम ये कह सके कि यहाँ का जो विकेट है वो पूरी तरह बल्लेबाजों को सपोर्ट करेगा। तो ये आंकड़े ये साबित करते हैं कि यहाँ का जो विकेट है वो न्यूट्रल है। अब दोस्तों हम बात करते हैं इस मैच में कौन सी टीम विन कर सकती है। देखिए क्रिकेट है अनिश्चितताओं का खेल, जहां प्रेडिक्शन फेल है, कोई भी टीम मैच को विन कर सकती है, लेकिन मैच स्टार्ट होने से पहले टीम इंडिया का पलड़ा भारी है। क्यों भारी है? क्योंकि टीम इंडिया ने रिसेंट टाइम में टी ट्वेंटी मैचेस में आप देखिए बल्लेबाजी अच्छी की है। गेंदबाजी की बात करें तो टीम इंडिया और न्यूजीलैंड दोनों टीम के गेंदबाजों ने रिसेंट टाइम में सिमिलर टाइप की गेंदबाजी की है। तो दोस्तों आपको यहां से ये बात भी समझ आ रही है कि न्यूजीलैंड टीम अगर आज इस टी ट्वेंटी मैच को विन करना चाहे तो न्यूजीलैंड टीम के बल्लेबाजों को टीम इंडिया के गेंदबाजों के सामने अच्छी बल्लेबाजी करनी पड़ेगी। तो दोस्तों देखिए आपने दो टीम कॉम्बिनेशन बनाए, एक कॉम्बिनेशन की टीम इंडिया इस मैच को जीतेगा, एक कॉम्बिनेशन की भाई न्यूजीलैंड की टीम इस मैच को जीतेगा। तो टीम इंडिया मैच जीत रहे ठीक है, लेकिन न्यूजीलैंड टीम को अगर इस मैच में विन करना है तो फिर उनके बल्लेबाजों को अच्छी परफॉर्मेंस करनी पड़ेगी। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखिए अपना दूसरा जीएल का टीम कॉम्बिनेशन आप बना सकते हैं। टीम इंडिया ने इस वेन्यू में खेले गए पिछले तीनों टी ट्वेंटी मैचेस को विन किया है। गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो दोस्तों इस वेन्यू पे तेज गेंदबाज ने उनतीस और स्पिन गेंदबाज ने उन्नीस विकेट चटकाए हैं। मुझे इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि तेज और स्पिन गेंदबाज ने कितना विकेट चटकाया, मेरा सीधा फोकस रहेगा गेंदबाजों की औसत पे, क्योंकि दोस्तों आपको औसत से पता चलता है कि बल्लेबाजों ने कितना रन बना के तेज गेंदबाजों के सामने आउट हुआ और स्पिन गेंदबाजों के सामने कितना रन बना के आउट हुआ। औसत की बात करें तो तेज गेंदबाजों का औसत तीस का है, इसका मतलब यह कि बल्लेबाज तेज गेंदबाजों के सामने तीस रन बना के आउट हुआ तो स्पिन गेंदबाजों के सामने भी लगभग तीस रन बना के आउट हुआ। इससे दोस्तों ये समझ आ रहा है कि इस वेन्यू पे अगर बल्लेबाज संभल के बल्लेबाजी करें और गेंदबाजों को अपने विकेट गिफ्ट ना करें तो उनके गेंदबाजों के कंपेयर में परफॉर्मेंस करने के जो चांस है वो कहीं ज्यादा है। और जो बल्लेबाज एक बार इस विकेट पे टाइम स्पेंड करेगा, विकेट के बाउंस से यूज टू हो गया, उसको रोक पाना इस पिच पे काफी मुश्किल काम हो जाएगा। तो अब दोस्तों आपने pitch report को जाना, आगे चल के खिलाड़ियों के बारे में आपको बताऊंगा, लेकिन साथ ही में अगर आपने अभी तक BalleBaazi एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया तो मेरे भाई डाउनलोड कर लो, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। क्यों डाउनलोड करना है? सबसे पहले आपको दोस्तों पचास रुपए का साइन अप बोनस मिल जाएगा, जिसको आप लोग ग्रैंड लीग में हंड्रेड परसेंट तक यूज कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक स्पेशल डिपॉजिट कोड चल रहा है, स्पेशल छब्बीस, जिसका यूज करके अगर आप लोग छब्बीस सौ रुपए डिपॉजिट करते हैं तो आपको छब्बीस सौ रुपए तक का एक्स्ट्रा कैश मिल सकता है। अब देखिए जो ये छब्बीस सौ रुपए का एक्स्ट्रा कैश है ये दोस्तों कुछ लकी विनर को मिलेगा, जो कि दोस्तों आपके होंगे I think तीस या छब्बीस लकी विनर होंगे और रोजाना छह लकी विनर को ये मिलने वाला है। अब दोस्तों देखिए चौबीस जनवरी को जिन लोगों ने इस एप्लीकेशन पर इस कोड का यूज करके डिपॉजिट किया उन लोगों का टीम नेम आप यहां से चेकआउट कर सकते हैं और इन लोगों ने छब्बीस रुपए का एक्स्ट्रा कैश जो है वो विन किया। तो आप भी दोस्तों इस तरह विन कर सकते हैं। मिनिमम आपको छब्बीस रुपए से लेकर और मैक्सिमम छब्बीस सौ रुपए तक का वापस से एक्स्ट्रा कैश मिल सकता है। अब दोस्तों हम बात करेंगे दोनों टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में।
तो दोस्तों देखिए, मैं आपको न्यूजीलैंड टीम के एक ऐसे गेंदबाज से मिलाऊंगा जिसको काफी कम लोग अपनी फैंटेसी टीम में शामिल कर रहे हैं, लेकिन इनको इस मैच में डेब्यू करने का मौका मिल सकता है। और अगर इस मैच में इंडिया टीम के बल्लेबाज अच्छा नहीं कर पाए, न्यूजीलैंड टीम ने अच्छी की, तो ये गेंदबाज अच्छा कर सकता है और आपकी जीएल की टीम में डिफरेंशियल गेंदबाज साबित हो सकता है। कैसे क्यों वीडियो में आगे चल के समझाऊंगा। और दोस्तों एक और बात को दिमाग में सेट करना कि न्यूजीलैंड टीम के जो बल्लेबाज ग्लेन फिलिपी है, ये दोस्तों जब वनडे मैच खेलते हैं तो ये बल्लेबाजी करते हैं नीचे छह नंबर पे, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में चार पे बल्लेबाजी करेगा और डेल मिचेल नंबर पांच पे बल्लेबाजी करेगा। हालांकि दोस्तों उम्मीद ये है कि इस टी ट्वेंटी मैच में जो न्यूजीलैंड की टीम है ड्वेन कॉनवे को कीपर बना सकती है। हालांकि अगर इनकी टीम ने डैन क्लीवर को खिलाया तो शायद से डैन क्लीवर टीम के कीपर बन जाएंगे और बाकी सब जो खिलाड़ी आपको फील्ड में नजर आएंगे। दोस्तों आपको बात करूं उनकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की, तो टीम में तीन स्पिन गेंदबाज नजर आ रहे हैं। शायद से दोस्तों इस टी ट्वेंटी मैच के अंदर इनका जो टीम है इन तीनों में से किसी एक स्पिन गेंदबाज को बाहर करते हुए एक एक्स्ट्रा तेज गेंदबाज के साथ खेल सकता है। अगर इस शोडी हंड्रेड परसेंट फिट है मैच में खेलेंगे, फिट नहीं है तो इनके प्लेस पे गेंदबाज को खिलाया जा सकता है जो कि तेज गेंदबाज होगा, या फिर दोस्तों ब्रेसवेल के प्लेस पे किसी को खिलाया जाएगा, क्योंकि मिचेल सेंटनर तो टीम के कप्तान है। अब दोस्तों मैं आपसे एक एक्सपेक्टेशन और रखूंगा कि वीडियो में चल के मैं आपको ये बात समझाऊंगा कि भाई आज इस मैच में कौन-कौन से खिलाड़ी परफॉर्मेंस करेंगे, क्यों करेंगे, लेकिन उसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि जिन खिलाड़ियों के साथ न्यूजीलैंड की टीम इस मैच में उतरेंगी वो राइट हैंड बल्लेबाज हैं या लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं, वो राइट आर्म तेज गेंदबाज है, लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज है, राइट आर्म स्पिन है या लेफ्ट आर्म स्पिन है। यही सेम चीज टीम इंडिया के बारे में आपको पता होना चाहिए। टीम इंडिया की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की बात करें तो सेम जैसा दोस्तों आपके आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, टीम इंडिया सेम इसी प्लेइंग इलेवन के साथ खेल सकती है अनटिल अनलेस मैच स्टार्ट होने से पहले टीम इंडिया का कोई खिलाड़ी इस मैच में इंजर्ड ना हो जाए। तो चलिए हम पहले शुरुआत करेंगे टीम इंडिया के साथ। दोस्तों अगर हम टीम इंडिया के पिछले एक डेढ़ साल में परफॉर्मेंस को देखें तो सबसे शानदार बल्लेबाजी की स्काई ने, जो कि पिछले चौंतीस टी ट्वेंटी मैच में तेरह सौ चौंतीस रन बना चुके हैं और पिछले चौंतीस टी ट्वेंटी मैच में नंबर चार पे बल्लेबाजी करते हुए उनके पास तीन सेंचुरी और दस हाफ सेंचुरी है। तो ये हो गए दोस्तों टीम इंडिया के सबसे अच्छे बल्लेबाज। गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो भाई टीम इंडिया के लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज अर्शदीप सिंह जो है वो टीम के सबसे सक्सेसफुल टी ट्वेंटी गेंदबाज हैं, जिन्होंने पिछले तेईस मैच में छत्तीस बल्लेबाजों को आउट किया। इसके अलावा दोस्तों हार्दिक पांड्या ने भी रिसेंट टाइम में अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी की है, जो कि तीस मैच में आपको छह सौ बावन रन बना के दे चुके हैं और साथ ही में तीस मैच में बाईस विकेट भी उन्होंने चटकाए हैं। बाकी दोस्तों आप सब खिलाड़ियों की यहां से परफॉर्मेंस देख लीजिए, हम डिटेल में बात करेंगे कि यार इस मैच में कौन क्या कमाल दिखा सकता है। बाकी टीम इंडिया की बेंच पे जो खिलाड़ी मौजूद हैं उनके स्टैट्स भी आप लोग यहां से चेक कीजिए। तो अब दोस्तों हम बात करते हैं बैटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए ओपन कौन करेगा टीम इंडिया के लिए, ईशान और शुभमन गिल। और मैंने आपको क्या कहा कि यहाँ का जो विकेट है वो थोड़ा स्लो या लो हो सकता है, यानी बाउंस उसमें कम होगा, तो आप पहले गेंद से बड़े शॉट नहीं खेल सकते। इसलिए जो बल्लेबाज इन गेम की इनिशियल फेज में गेंदबाजों को रिस्पेक्ट देगा उसको इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करने का मौका मिलेगा और वो अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ईशान की कमजोरी की बात करते हैं तो यार देखो टी फॉर्मेट में जो लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज है उन्होंने इनको काफी परेशान किया है। आंकड़े आपके सामने है, ऐसे गेंदबाजों की सत्तर बॉल में पचपन रन किया, यानी स्ट्राइक रेट ईशान का कम हो जाता है, आउट तीन बार हुए, यानी ईशान को अगर इस मैच में रन स्कोर करना है और अपोनेंट टीम ने अपने लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज को खिलाया, कौन है वो? बेन लिस्टर, जो कि इस मैच में अपना डेब्यू कर सकते हैं। ट्रेंट बोल्ट के लाइक टू लाइक रिप्लेसमेंट के तौर पे टीम उनको आजमाना चाहती है और नई गेंद को स्विंग भी कराना जानते हैं। तो सबसे पहले बेन लिस्टर को यहाँ पे रिस्पेक्ट देना पड़ेगा। दूसरी बड़ी दिक्कत है कि अपोनेंट टीम जो है उनकी टीम के पास अगर कोई ऑफ ब्रेक गेंदबाज हुआ तो वो पावर प्ले में गेंदबाजी ना करे, अगर गेंदबाजी करे तो उसका ज्यादा सामना आपके ईशान किशन ना करे, क्योंकि ईशान ऑफ ब्रेक गेंदबाजों की टी ट्वेंटी में थर्टी नाइन बॉल में ट्वेंटी फाइव रन बना पाए हैं और तीन बारी आउट हो गए। तो ये दो गेंदबाजों के सामने अगर ईशान अच्छा खेला तो इस मैच में दोस्तों स्कोर करेगा, अगर इन दो गेंदबाजों के सामने रिस्क लिया तो गेम की इनिशियल फेज में आउट हो सकता है। अगर बात की जाए शुभमन गिल की तो रिसेंट टाइम में परफॉर्मेंस आप देख लो क्या शानदार इनकी रही है और एक ही गेंदबाज से मुझे शुभमन गिल का जो खतरा लगता है वो है अपोनेंट टीम के तेज गेंदबाज लुकी फर्ग्यूसन। अब दोस्तों देखिए वनडे श्रृंखला के अंदर लुकी फर्ग्यूसन के सामने शुभमन गिल ने अच्छी बल्लेबाजी की है तो इनके बल्ले से बड़े स्कोर निकले हैं और उम्मीद करता हूं टी ट्वेंटी फॉर्मेट के अंदर भी शुभमन गिल उनके सामने अच्छी बल्लेबाजी कर ले तो रोक पाना मुश्किल हो जाएगा। अगर चेक करें रियलिटी तो ईशान को मिचेल सेंटनर एक बार आउट कर चुके हैं पांच बॉल में और ईश सोढ़ी भी पांच बॉल में इनको एक बार आउट कर चुके हैं। शुभमन गिल ने बल्लेबाजी की नहीं है। फिर दोस्तों नंबर तीन पे आपके आएंगे राहुल त्रिपाठी और त्रिपाठी ने आखिरी बार जो क्रिकेट खेला था वो दस जनवरी दो हज़ार तेईस को डोमेस्टिक में रणजी खेला था, जहां पे दोस्तों एक पारी में सात, दूसरी में इकसठ किया। और साथ में एक चीज का ध्यान रखना कि Rahul Tripathi recent time domestic cricket में पार्ट टाइम गेंदबाजी कर रहे हैं, जिसके बारे में काफी कम लोग जानते होंगे। शायद से दोस्तों एक रीजन ये हो सकता है कि टीम इंडिया के जो सिलेक्टर है उन्होंने राहुल त्रिपाठी को कहा होगा कि आप गेंदबाजी में हाथ आजमाइए, क्योंकि हमें ऐसे खिलाड़ियों की ज्यादा जरूरत है जो बल्लेबाजी करने के साथ गेंदबाजी करें। तो रिसेंट टाइम में डोमेस्टिक में इन्होंने गेंदबाजी की है, उससे पहले श्रीलंका टीम के साथ खेले थे। अब दोस्तों देखिए अगर आप राहुल को अपनी फैंटेसी टीम में लेते हैं तो एक चीज को दिमाग में सेट कर लेना कि राहुल जिस तरह की बल्लेबाजी करते हैं उससे हम कहते हैं अग्रेसिव बल्लेबाजी। दोस्तों राहुल इस बात की परवाह नहीं करेगा कि ये आउट होगा या आउट नहीं होगा, ये सीधे आएगा, बड़े बड़े शॉट खेलेगा। श्रीलंका के साथ डेब्यू का मौका मिला, पहले मैच में सिर्फ पांच रन बनाए, लेकिन दूसरे टी ट्वेंटी मैच में ताबड़तोड़ पैंतीस रन बना दिए थे। तो आप इनको अपनी फैंटेसी टीम में लेंगे तो हिट और मिस टाइप वाला खिलाड़ी है। हालांकि मैं तो अपनी फैंटेसी टीम में इसको जगह दूंगा। सूर्या की बात की जाए, रिसेंटली दोस्तों वनडे मैचेस में अच्छा नहीं किया, क्योंकि एक रीजन ये भी हो सकता है कि वनडे मैचेस में काफी नीचे बल्लेबाजी मिलती है, लेकिन टी ट्वेंटी में सही टाइम पे बल्लेबाजी मिल जाएगा और रिसेंट टाइम में सब गेंदबाजों के सामने परफॉर्मेंस सूर्या की शानदार रही है। अपोनेंट टीम के गेंदबाजों के साथ बात करें तो दोस्तों देखिए जो दो स्पिन गेंदबाज हैं मिचेल सेंटनर, ईश सोढ़ी, ऊपर भी ये दोनों आपको नजर आए और नीचे भी ये नजर आए, तो ये दो गेंदबाजों के सामने थोड़ा देखना पड़ेगा। बाकी तेज गेंदबाजों की पेस का तो कितना अच्छा सूर्या यूज कर सकते हैं ये आप लोग जानते हो। थ्री सिक्सटी बल्लेबाज इनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि गेंदबाजों की पेस के साथ खिलवाड़ करना जानते हैं। नंबर पांच पे आपके आ जाएंगे कप्तान पांड्या। और देखिए वनडे श्रृंखला में आपको एक ही चीज कही थी, अगर पांड्या को रोकना है तो अपोनेंट टीम में एक ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज है मिचेल सेंटनर, अगर टीम का कप्तान सही टाइम पे सही जगह यूज करे तो पांड्या को खामोश रखा जा सकता है। अगर पांड्या मिचेल सेंटनर को रिस्पेक्ट दे तो बाकी गेंदबाजों के सामने रन बना सकता है। रियलिटी चेक अपन लोग कर लेंगे और पांड्या के बारे में गेंदबाजी को लेकर मैं आपको अभी वीडियो में एक इंपॉर्टेंट चीज समझाऊंगा जिसे जरूर आप लोग देखिएगा। फिर दोस्तों बात करें दीपक हुड्डा की, नंबर छह पे है, जब बल्लेबाजी करेंगे सीधा पावर हिटिंग करना पड़ेगा। रिसेंट टाइम में दोस्तों श्रीलंका टीम के साथ खेले थे टी ट्वेंटी मैच, उसके बाद से कोई मैच नहीं खेला। तो दोस्तों पावर हिटिंग करेंगे, पहले गेंद से पावर हिटिंग करनी है, कभी बल्ला चल जाएगा कभी नहीं चलेगा, तो ये चीज है। बाकी हार्दिक पांड्या मिचेल सेंटनर के सामने पंद्रह बॉल में पंद्रह किया, एक बार आउट हुआ है और वनडे मैचेस का भी मैंने आपको दिखाया था, काफी परेशान करते हैं। हार्दिक पांड्या को इस शोडी ने कितनी बार आउट किया, चौबीस बॉल में तीन बार। तो ये दो स्पिन गेंदबाज हैं जिनका सही टाइम पे यूज हुआ पांड्या के सामने, तो इस मैच में अच्छी बल्लेबाजी शायद ही पांड्या कर पाए। लेकिन दोस्तों अगर गेंदबाजों का यूज नहीं हुआ तो पांड्या की परफॉर्मेंस करने के जो चांस इंक्रीज हो जाएंगे। अब देखिए यहां से मैं आपको ये जो बॉलिंग चार्ट शेयर कर रहा हूं, इस बॉलिंग चार्ट से आपको क्या फायदा होगा, आपको एक अनुमान लग जाएगा मैच शुरू होने से पहले कि टीम के जो कप्तान है मिचेल सेंटनर, वो गेम के कौन से फेज पे अपने किस गेंदबाज का यूज कर सकते हैं। उससे दोस्तों आपको यह अनुमान लग जाएगा कि गेम के कौन से फेज में टीम इंडिया के कौन से बल्लेबाज को बल्लेबाजी मिल सकती है और उसके अकॉर्डिंग आप लोग बेहतर फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन तैयार कर पाएंगे। तो दोस्तों देखिए अगर बात की जाए न्यूजीलैंड टीम की, तो नई गेंद से गेंदबाजी कौन कर सकते हैं, लुकी फर्ग्यूसन हो गए और साथ में आपके बेन लिस्टर हो गए। तो ये दो ऐसे गेंदबाज हैं जो नई गेंद के साथ गेंदबाजी कर सकते हैं। अगर टीम सिर्फ दो ही तेज गेंदबाजों के साथ खेली तो ये दो पावर प्ले में गेंदबाजी करेंगे जिनका साथ आपके दे सकते हैं ब्रेसवेल। अगर दोस्तों इनकी टीम तीन तेज गेंदबाजों के साथ खेली तो शायद से तीनों ही तेज गेंदबाज पावर प्ले में गेंदबाजी करें। ब्रेसवेल की एक चीज को नोट करना कि दोस्तों आपने देखा वनडे फॉर्मेट के अंदर ये गेम के सेकंड पार्ट में गेंदबाजी करा था कंपेरिजन में पहले के, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट में जो ब्रेसवेल है ये गेम के पहले पार्ट में गेंदबाजी ज्यादा कर रहा है कंपेरिजन में दूसरे के, जो कि दोस्तों आप लोग अपने स्क्रीन पे दिए गए आंकड़ों से समझ पाएंगे। बात करें इस शोडी का, तो भाई इस शोडी गेम के मिडल फेस में गेंदबाजी करेगा, मिचेल सेंटनर भी गेम के मिडल फेस में गेंदबाजी करेगा। कभी कभार किसी गेंदबाज का दिन अच्छा ना जाए तो शायद ये पावर प्ले में गेंदबाजी कर सकते हैं। बाकी दोस्तों डेथ ओवर्स की बात की जाए तो इनका टीम डेथ ओवर्स में पूरी तरह डिपेंडेंट है लुकी फर्ग्यूसन पे, जिनको गेंदबाजी दी जा सकती है। इसके अलावा दोस्तों बेन लिस्टर को इक्के दुक्के ओवर मिल सकते हैं। फिर अगर ये टिकनेर या डफी के साथ खेले तो उनको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी का मौका मिल सकता है। तो आपको ये बॉलिंग चार्ट इनका पता चल गया। अब दोस्तों हम बात करेंगे न्यूजीलैंड टीम के बारे में। तो न्यूजीलैंड टीम के सबसे सक्सेसफुल बल्लेबाज कौन है पिछले एक साल में, वो है दोस्तों फिलिपी, जो पिछले 21 टी ट्वेंटी मैच में 716 रन बना चुके हैं, छह हाफ सेंचुरी एक सेंचुरी है। टीम के सबसे कामयाब गेंदबाज की बात करें वो है दोस्तों ईश सोढी, जो पिछले 22 टी ट्वेंटी मैच में 28 बल्लेबाजों को आउट कर चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों ऐसा नहीं कि बाकी सबने परफॉर्मेंस नहीं किया, ड्वेन कॉनवे पंद्रह टी ट्वेंटी मैच में पांच सौ अड़सठ रन बना चुके हैं, फिन एलन उन्नीस टी ट्वेंटी मैच में चार सौ ग्यारह है, डेल मिचेल सोलह में तीन सौ चौरानवे है, डैन क्लीवर सात मैच में एक सौ अट्ठारह है, ब्रेसवेल तेरह मैच में नब्बे है। अगर बात करें मिचेल सेंटनर की अट्ठारह में एक सौ तैंतीस है। तो दोस्तों यहां से आपको इनको बैटिंग और बॉलिंग का पता चल गया। बेन लिस्टर जो है अगर इस मैच में खेले तो उनका टी ट्वेंटी फॉर्मेट में डेब्यू होने वाला है। गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से इनके पास मैच पे जो चॉइस है वो लोग आप यहां से चेकआउट कर सकते हैं। शायद दोस्तों अगर इनका टीम चाहे तो इस मैच में एक एक्स्ट्रा स्पिन गेंदबाज के प्लेस पे टिकनेर को खिला सकता है, जो पिछले छह टी ट्वेंटी मैच में दस बल्लेबाजों को आउट कर चुके हैं।
अब दोस्तों हम बात करेंगे इस टीम के जो बल्लेबाज हैं वो कैसे कब परफॉर्मेंस इस मैच में कर पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले फिन एलन है। फिन एलन पिछले दोनों टी ट्वेंटी मैच में शून्य पे गया, पहले मैच में चालीस किया। ये दोस्तों मैं वनडे मैच की बात कर रहा हूं, चालीस पे गया पहले में। फिन एलन को कौन परेशान कर देगा? अगर टीम इंडिया इस मैच में अर्शदीप के साथ खेला तो अर्शदीप को इनको रिस्पेक्ट देना पड़ेगा, या फिर अगर अर्शदीप गेंदबाजी कर रहा है और दोस्तों ये बल्ला तेज घुमाए तो गेंद बल्ले का एज वगैरह लेके स्लिप के ऊपर से चले जाए तो उस कंडीशन में परफॉर्मेंस करने के चांस इंक्रीज हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों आप देखिए टी ट्वेंटी फॉर्मेट में लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाजों की पिछले चौबीस बॉल में ये पांच बार आउट हुआ है और रन भी सिर्फ इक्कीस कर पाया। तो पहली बैटल अर्शदीप की हो जाएगी, फिर भाई ड्वेन कॉनवे बल्लेबाजी कर रहा है। तो देखिए मैंने आपको कहा था इंदौर में परफॉर्मेंस करने के चांस है क्योंकि स्क्वायर बाउंड्रीज छोटी है, रांची में थोड़ी स्क्वायर बाउंड्रीज बड़ी हो सकती है। तो उससे अगर टीम इंडिया पावर प्ले में वॉशिंगटन सुंदर का यूज करे जहां गेंद भी कम गीला रहेगा तो सुंदर शायद से ड्वेन कॉनवे को परेशान कर सकते हैं, क्योंकि पिछली उनतीस गेंद ऑफ ब्रेक गेंदबाजों की खेली है उसमें ये बल्लेबाज दो बारी आउट हुआ। चलिए बात करें रियलिटी चेक का, तो फिन एलन को अर्शदीप सिंह ने तीन बॉल में आउट कर दिया। ड्वेन कॉनवे के सामने अर्शदीप है ना, अर्शदीप इतनी अच्छी गेंदबाजी नहीं कर पाए क्योंकि कॉनवे ने अर्शदीप के छह बॉल में उन्नीस रन बनाए और सिर्फ एक बारी आउट हुआ। और दोस्तों बात करें न्यूजीलैंड टीम के नंबर तीन और चार पे बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाजों के बारे में, मार्क चैपमैन की दोस्तों बात करें तो आप देख लीजिए रिसेंटली डोमेस्टिक में सुपर स्मैश के टी ट्वेंटी मैचेस खेले थे, वहां ये अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पाए। और मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा, टीम इंडिया चाहे तो इस मैच में अपने लेग स्पिन ऑफ गेंदबाजों का यूज करे तो इस बल्लेबाजों को फंसाया जा सकता है। बस अपनी टीम में ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज अगर कोई खिलाए तो उनको इसके सामने गेंदबाजी ना कराएं, क्योंकि ये लेफ्ट हैंड बल्लेबाज से वहां अच्छा कर सकते हैं, बाकी वो दोनों गेंदबाज को निकाल सकते हैं। फिलिपे की बात की जाए तो दोस्तों जिस तरह राहुल त्रिपाठी का मैंने आपको बताया था, भाई अग्रेसिव किस्म का ये बल्लेबाज है जो कतई टिक के बल्लेबाजी नहीं करेगा। अगर दोस्तों बल्ला चला तो बड़ा स्कोर है, नहीं चला तो आउट हो जाएगा। ये शायद ही मैच की सिचुएशन के अकॉर्डिंग बल्लेबाजी करे और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में रिसेंट टाइम में इनके जो आंकड़े वो काफी अच्छे रहे हैं, तो आप लोग इनको अपनी फैंटेसी टीम में जरूर शामिल कर सकते हैं। अपोनेंट टीम के गेंदबाजों के सामने बात करें तो फिलिपे को चहल ने तेरह बॉल में एक बार आउट किया, लेकिन दोस्तों आउट करने से पहले इन्होंने चहल की जबरदस्त पिटाई भी की है, क्योंकि तेरह बॉल में अट्ठाईस रन उनके सामने बना चुके थे। अब दोस्तों बात करते हैं पांच पे डेल मिचेल है और छह पे आपके डैन क्लीवर बल्लेबाजी करें जो कीपर बल्लेबाज हैं। सुपर स्मैश में दोस्तों आप देखिए पिछले पांच में से तीन पारी में अच्छा खेला है। हालांकि एक बात को नोट करना कि सुपर स्मैश में जब ये बल्लेबाजी कर रहे थे तो उधर दोस्तों नंबर चार पे बल्लेबाजी कर रहे थे, अगर ये उधर नंबर चार पे बल्लेबाजी कर रहे थे और अब टीम इनको नंबर छह पे खिलाएगा तो शायद बल्ले के साथ उतना अच्छा परफॉर्मेंस ना पाए जितना ये नंबर चार पे कर सकते हैं। अब दोस्तों देखिए नंबर छह पे अगर इनको परफॉर्मेंस करनी है तो बात सिंपल सी है कि न्यूजीलैंड टीम के ऊपर के जो चार बल्लेबाज हैं उनको जल्दी आउट होना पड़ेगा, इसको जल्दी बल्लेबाजी मिलनी चाहिए तो परफॉर्मेंस करेगा, अदरवाइज आप लोग जानते हैं चांस कम है। और दोस्तों डेल मिचेल और ग्लेन फिलिपी की आप देखिए टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ज्यादा इन लोगों से पार्ट टाइम गेंदबाजी कप्तान ने नहीं करवाई है। ये डाटा जो आपके सामने ही बताएगा, इक्कीस जो पिछले टी ट्वेंटी मैच है उसमें फिलिपी ने पार्ट टाइम दो ओवर गेंदबाजी की है और आपके पास जो गेंदबाज डेल मिचेल है पिछले सोलह ओवर में सिर्फ दो ओवर की पार्ट टाइम गेंदबाजी की है। तो इस बात को भी दोस्तों आप लोग थोड़ा सा अपने दिमाग में सेट करना कि इनकी टीम अपने पार्ट टाइम गेंदबाजों के साथ टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उतना गेंदबाजी नहीं कराता।
अपोनेंट टीम के गेंदबाजों के सामने बात करें, अर्शदीप ने एक बार आउट किया है, पांड्या ने एक बार आउट किया मिचेल को और दीपक हुड्डा भी एक बार आउट कर चुके हैं। क्लेवर दोस्तों अभी तक भारतीय टीम के गेंदबाजों के सामने बल्लेबाजी नहीं की है। अब दोस्तों हम बात करते हैं टीम इंडिया के बॉलिंग चार्ट के बारे में। तो इस बॉलिंग चार्ट के माध्यम से दोस्तों आपको समझने में आसानी होगी टीम इंडिया के कप्तान गेम के कौन से फेस में अपने कौन से गेंदबाजों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात दोस्तों आप देखिए, आपने रिसेंट टाइम में नोट किया होगा कि हार्दिक पांड्या बार बार कह रहा है कि यार मैंने नई गेंद से गेंद को स्विंग कराना सीख लिया है और आपने पिछले कुछ समय में देखा है कि हार्दिक पांड्या कप्तान के तौर पर खुद से नई गेंद का यूज करते हैं। इसके बाद दोस्तों अर्शदीप सिंह को ये नई गेंद दे सकते हैं और साथ में ड्यू आ जाएगा और वॉशिंगटन सुंदर खेल रहा है तो वॉशिंगटन सुंदर को अभी तक तो दोस्तों इन्होंने गेंदबाजी नहीं दी, लेकिन अब पावर प्ले में गेंदबाजी मिल सकती है। तो ये वो तीन गेंदबाज हैं जो टीम इंडिया के लिए पावर प्ले में गेंदबाजी कर सकते हैं। अगर किसी गेंदबाज का दिन अच्छा नहीं रहा तो शिवम मावी को गेंदबाजी मिल सकती है। और आप लोग जानते हैं उमरान मलिक जो है टीम इंडिया इनका यूज जो है पावर प्ले के बाद ज्यादा करेगा, क्योंकि उमरान मलिक के पास पेस है, जो बल्लेबाज पावर प्ले में बल्लेबाजी करेगा फील्ड रिस्ट्रिक्शन रहेगा, वो दोस्तों इनकी पेस का फायदा उठा सकता है। यही एक रीजन है कि उमरान पावर प्ले के बाद ज्यादा गेंदबाजी करते हुए आपको नजर आएगा। इसके बाद मिडल फेस में बात की जाए तो दोस्तों आपके चहल आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आएंगे और बच्चे कुछ ओवर पांड्या के हैं या वॉशिंगटन सुंदर के, ये लोग कंप्लीट कर लेंगे। डेथ ओवर्स की दोस्तों बात की जाए तो अर्शदीप सिंह यहाँ ज्यादा गेंदबाजी कर सकते हैं, फिर टीम इंडिया से शिवम मावी और साथ में उमरान मलिक को गेंदबाजी गेम के वो फेस में मिल सकती है। तो ये हो गया आपका बॉलिंग चार्ट। अब दोस्तों एक बार फिर आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक BalleBaazi App को डाउनलोड नहीं किया तो भाई डाउनलोड कर लो, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। क्योंकि दोस्तों आप लोग BalleBaazi App पे खेलेंगे, आपका प्रोफाइल जो लेवल है अप जाएगा, प्रोफाइल लेवल अप जाएगा तो आप यहाँ पे रॉयल एनफील्ड बाइक भी विन कर सकते हैं। इसके अलावा आप BalleBaazi App पे प्रेडिक्टर खेल सकते हैं, जहां पे दोस्तों आप लोग अपने ओपिनियन को ट्रेड करेंगे तो यहां से भी पैसा विन कर सकते हैं और इंस्टेंट विड्रॉल पाएंगे। साथ ही में दोस्तों अगर आप लोग यहां पे जाएंगे तो आप यहां पे बड़े बड़े ग्रैंड लीग के जो कॉन्टेस्ट है वो तो खेलेंगे, लेकिन साथ में हेड टू हेड पूल भी खेल सकते हैं। जैसे कि बारह हजार रुपए की एंट्री फीस पे आपको बाईस हजार रुपए का यहाँ पे विनिंग प्राइस मिल रहा है, बारह हजार मैं अप्रोक्स बोल रहा हूँ, ठीक है। टोटल अमाउंट आप यहाँ से चेक कर लो। अब दोस्तों बात करेंगे हमारे फाइनल टीम कॉम्बिनेशन के बारे में कि भाई मैंने क्या टीम कॉम्बिनेशन बनाया। दोस्तों ये टीम कॉम्बिनेशन मैं आपको शेयर कर रहा हूं, लेकिन उससे पहले एक बात कहना चाहूंगा कि भाई मैंने आपके दिमाग में सारी इंफॉर्मेशन को सेट कर दिया, पिच और प्लेयर सब बता दिए। अब आपने क्या डिसाइड करना है कि मैं इस मैच में कौन सी ऐप पे इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं, मैं कौन सी लीग ज्वाइन कर रहा हूं, उसको देखते हुए आपने ये डिसाइड करना है कि आज इस मैच में आपको अपनी फैंटेसी टीम में कौन से खिलाड़ियों को शामिल करना है। क्योंकि यार बात बड़ी सिंपल है, हेड टू हेड खेलोगे एकदम सेफ टीम बनाओगे, तीन चार मेंबर खेलोगे तो आपको यार मैं एक या दो रिस्की खिलाड़ियों को टीम में शामिल करूंगा, ग्रैंड लीग खेलोगे तो आप बहुत ज्यादा डिफरेंशियल टीम बनाओगे। तो वीडियो में शेयर की इंफॉर्मेशन के बेस पे अपनी इन्वेस्टमेंट कौन सी ऐप पे खेल रहे हो और कौन सी टाइप की लीग, उसके अकॉर्डिंग टीम में चेंजेस कर सकते हो। दोस्तों मेरे फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन की बात करें तो मैंने कीपर बल्लेबाज ईशान किशन को टीम में लिया है और साथ में न्यूजीलैंड टीम से ड्वेन कॉनवे मेरी फैंटेसी टीम में नजर आएंगे। क्योंकि दोस्तों आप लोग मेरा विनिंग फॉर्मूला जानते हैं, जब भी टीम इंडिया इंडिया में कोई मैच खेलेगा, चाहे तो वनडे हो या टी मैं हमेशा टीम इंडिया के टॉप चार बल्लेबाजों को अपनी फैंटेसी टीम में जगह देता हूं, स्पेशली अगर टीम इंडिया पहले बल्लेबाजी कर रहा हो। अगर टीम इंडिया चेस कर रहा है तो शायद टॉप चार में से किसी एक को मैं अपनी फैंटेसी टीम से ड्रॉप कर सकता हूं। दोस्तों बाकी कंप्लीट फैंटेसी टीम पे आपको दूंगा, लेकिन मुझे एक बात याद आ गई यार आपको ये वीडियो देख के मजा आया है, आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया सीखने को हंड्रेड परसेंट मिला है, ये बात मैं जानता हूं, लेकिन आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया होगा ऐसा मेरा अनुमान है। अगर भाई आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि लाइक करने का आपका तो पैसा जाएगा नहीं, लेकिन मुझे आपका मिल जाएगा प्यार और सपोर्ट, और प्यार और सपोर्ट के चलते रोजाना मैं इसी तरह के शानदार वीडियोस आपके लिए बना पाऊंगा। और साथ में अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लेकिन आप लोग रोजाना इसी तरह की शानदार विनिंग करना चाहते हैं तो जरूर हमारे वेरीफाइड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और चैनल की सब्सक्रिप्शन एकदम से फ्री है। तो बैटिंग में दोस्तों सूर्या, राहुल और शुभमन गिल ये तीन भारतीय बल्लेबाज आपको नजर आ रहे हैं, और ये मेरा टीम कॉम्बिनेशन अगर टीम इंडिया श्रृंखला के पहले टी ट्वेंटी मैच में पहले बल्लेबाजी करे तो। फिर दोस्तों बात करें न्यूजीलैंड टीम से, तो इनकी टीम के सबसे सक्सेसफुल बल्लेबाज फिलिपी, उनको अपनी फैंटेसी टीम में जगह दी। टीम इंडिया से दोस्तों मैं जा रहा हूं हार्दिक पांड्या के साथ, और यहां से न्यूजीलैंड टीम के कप्तान मिचेल सेंटनर आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर आएंगे। दोस्तों आप कहोगे भाई आपने ब्रेसवेल को अपनी फैंटेसी टीम में शामिल नहीं किया, बिल्कुल दोस्तों टॉस से पहले शामिल नहीं किया, क्योंकि टॉस से पहले ऐसा लग रहा है कि ब्रेसवेल खेलेगा नहीं खेलेगा, इसको लेकर डाउट है, क्योंकि मैंने आपको कहा न्यूजीलैंड की टीम शायद इस मैच में सिर्फ दो स्पिन गेंदबाजों के साथ खेले। अगर तीन स्पिन गेंदबाजों के साथ खेलती है तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि न्यूजीलैंड टीम को ये लगता है कि भाई इस मैच में इनकी जो टीम है वो पिच थोड़ा स्लो होगा तो तीन गेंदबाजों का यूज कर सकती है। हालांकि दोस्तों आप ये देखिए कंफ्यूज मत होइएगा कि ब्रेसवेल के सामने मैंने विकेट कीपर बल्लेबाज क्यों लिखा है, क्योंकि दोस्तों ब्रेसवेल जो है पहले जब डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते थे तो ये कीपर बल्लेबाज थे, और जब से इन्होंने न्यूजीलैंड टीम के लिए डेब्यू किया तब से दोस्तों इन्होंने गेंदबाजी करना स्टार्ट किया है, ऑफ ब्रेक वो गेंदबाजी करते हैं। नीचे गेंदबाजी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें अर्शदीप, उमरान मलिक, लुकी फर्गुसन आपको मेरी फैंटेसी टीम में नजर आ रहे हैं। दोस्तों कप्तान वाइस कप्तान टॉस से पहले मैंने शुभमन गिल और सूर्य कुमार यादव को बनाया है। तो ये टॉस से पहले मेरा फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन है। इस टीम के साथ मैं कौन सी ऐप पे खेलूंगा, कितना इन्वेस्टमेंट करूंगा, तो ये सारी इंफॉर्मेशन टॉस के बाद टेलीग्राम में आपको मैं शेयर कर दूंगा, जिससे अगर आपने ज्वाइन नहीं किया आप ज्वाइन कर सकते हैं। telegram channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अब आपके साथ टॉस के बाद telegram channel में मुलाकात होगी, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें और इस वीडियो को एंजॉय करें।